बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to Scholar's Hive. Friends, आज हम LLB पार्ट 2 के सिलेबस में शामिल एक Short Story जो Amit Chaudhry ने लिखी 2002 में, Real Time के बारे में सीखेंगे। Real Time बहुत ही इंटरेस्टिंग और रियलिस्टिक स्टोरी है। Indian कोलकाता 1980s की सोसाइटी की पार्टिकुलरली Amit Chaudhry ने बात की है अपर middle class के हवाले से। मिस्टर एंड मिसेस Mitra का करेक्टर नज़र आएगा। मिस्टर Mitra स्टोरी में मेन रोल अदा कर रहे हैं as narrator, he is describing this story. Mister Mitra एक Ambassador हैं और उनका ड्राइवर है अब्दुल। Anjali ट्रेजिक करेक्टर है इस स्टोरी में। गौतम के साथ Anjali की शादी होती है। Neilima is another character, she is Anjali's mother. Mister Talukdar is father. Mister Talukdar के दो बेटे हैं जो अमेरिका में रहते हैं और उन दोनों बच्चों के बच्चे मौजूद हैं, जबकि Anjali वाहिद बेटी थी उसकी और उसके यहाँ कोई औलाद नहीं थी। Real Time story is about a memorial service of a young woman who committed suicide by jumping off the third story balcony. How even death of a person is seen in a light-hearted manner. On their way to the house, Mr. Mitra said he didn't know if they should buy flowers. Friends, कहानी का आगाज़ ही बहुत इंटरेस्टिंग है जिसमें मिस्टर Mitra Anjali के घर पर अफसोस के लिए जा रहे हैं और वो कहते हैं कि मुझे नहीं पता कि हमें फूल लेकर जाने चाहिए या नहीं। They were very near Jogu Bazaar and Mr. Mitra suddenly raised one hand and said, Abdul slowly. ये हमें जो सिचुएशन है वो नज़र आएगी Jogu Bazaar की। उनके Jogu Bazaar में जब मिस्टर Mitra अपना एक हाथ बुलंद करता है और अब्दुल को गाड़ी आहिस्ता करने का इशारा करता है। The driver eased the pressure. Driver गाड़ी की रेस को कम करता है and brought the Ambassador almost to a standstill. यानी अब वो जो Ambassador थे मिस्टर Mitra, वो ऐसी पोजीशन में है कि जैसे गाड़ी बिल्कुल खड़ी हो चुकी है। Not looking into the rear view mirror, he studied two boys with baskets playing on the pavement on his left. पैदल चलने वाली रोड के ऊपर दो लड़के जो कि अपनी बास्केट के साथ खेल रहे थे, वो रियर व्यू मिरर में से उनको देखता है।
Well, what should we do? Mister Mitra सवाल करते हैं अपनी मिसेस से और वो कहते हैं कि अच्छा अब हमें क्या करना चाहिए। Mister Mitra's face as he turned to look at his wife was pained. यानी मिस्टर Mitra जैसे ही अपनी बीवी की तरफ देखते हैं तो उनके चेहरे पर वही दर्द नज़र आता है जो हमेशा ऐसी परेशान कुन सूरत हाल में उनको फेस करना पड़ता है। As if he was annoyed she hadn't immediately come up with the answer, क्योंकि कभी भी उसने फौरी उनकी सवाल का जवाब नहीं दिया। Do what you want to do quickly, she said. Mister Mitra की वाइफ कहती हैं कि करो जो भी आप करना चाहते हो जल्दी से। We are already late. She looked at the small dial of her watch. He sighed. His wife never satisfied him when he needed her most. So friends, यहाँ हम देख सकते हैं कि मिस्टर Mitra भी अपनी कोई वाइफ की परफॉर्मेंस से सेटिस्फाइड नहीं है। वो कहते हैं कि मुझे जब भी अपनी वाइफ की ज़रूरत महसूस हुई है उसने मुझे कभी भी सेटिस्फैक्टरी आंसर नहीं दिया। It was the same story the other way round. यानी ये वही कहानी है जो हमें Anjali की ज़िंदगी में नज़र आ रही है, क्योंकि हम पार्टिकुलरली अपर middle class की बात कर रहे हैं और Amit Chaudhry ने Indian कोलकाता 1980s की सोसाइटी के बारे में बहुत ज़्यादा लिखा। ओकेशनली यानी कभी कभार ऐसे होता था कि मिसिस Mitra अपनी आवाज़ बुलंद किया करती थी, नॉर्मल अंदाज से बोलती थी। सो मिसिस Mitra कहती हैं do what you do in a normal case of bereavement, she said, this is no different. वो अपने शोहर को तंज़िया अंदाज में कहती हैं कि आप वही करें जो आप इस किस्म के केस में नॉर्मल किया करते हैं। बिरीवमेंट कहते हैं मॉर्निंग यानी मातमी सिचुएशन में। दिस इज़ नो डिफरेंट, ये कोई सूरत हाल मुख्तलिफ नहीं है। He was relieved at her answer. अब वो उसके जवाब पर थोड़ी सी सेटिस्फेक्शन, थोड़ा सा सुकून महसूस करते हैं। But regretted that he had to go out of the car into the market. लेकिन उन्हें पछतावा सिर्फ इस बात का है अब उन्हें कार से निकलकर मार्केट में जाना पड़ेगा। He was wearing a white cotton shirt and trouser because of the heat and shoes.
He now regretted the shoes. He remembered he hadn't been able to find his sandals in the cupboard. Friends, in lines में हमें मिस्टर Mitra की ड्रेसिंग के बारे में इंफॉर्मेशन मिल रही है कि उसने गर्मियों के मौसम में वाइट कॉटन की शर्ट और ट्राउज़र पहना हुआ है, जबकि उसने साथ में शूज़ पहने हैं। अब पछतावा इस बात का हो रहा है कि शूज़ नहीं पहनने चाहिए थे, बल्कि सैंडल पहन कर आने चाहिए थे। मिस्टर Mitra 10 मिनट के बाद एक हाफ डोजन ट्यूब रोजेज लेकर आते हैं। उनके पीछे एक बच्चा भागता हुआ आता है, वो कहता है, बाबू should I wipe the car. वो बच्चा कह रहा था कि बाबू जी क्या मैं आपकी गाड़ी साफ़ कर दूं? मिस्टर Mitra उसको इस तरह से देखते हैं जैसे उसने कोई अपॉइंटमेंट लिया था उनसे बात करने के लिए, लेकिन मिस्टर Mitra के पास इतना टाइम नहीं है कि वो अपनी कार को वॉश करवाएं। वो ट्यूब रोजेस को कार के फ्रंट साइड पर रखते हैं क्योंकि वो ट्यूब रोजेस लेने के लिए उसको बारगेनिंग करनी पड़ी। बारगेनिंग भी कोई बहुत हाई प्राइस की नहीं की थी, bringing down the price from sixteen to fourteen rupees. अब वो एक सवाल करते हैं, वो कहते हैं why did she do it. ये वो सवाल है जो वो Anjali की सुसाइड के हवाले से कर रहे हैं। He asked in an off hand way as the car proceeded once more on its way. जैसे ही गाड़ी आगे बढ़ती है तो वो एक ऑफ हैंड अंदाज में कहते हैं कि आखिर उसने खुदकुशी क्यों की। Naturally they have the answer. They passed an apartment building they knew, Shanti Niwas, its windows open but dark and remote. Probably they had been a little harsh with her, her parents. Her marriage 16 years ago had been seen to be appropriate. Usually, it's said, Lakshmi, the goddess of wealth, and Saraswati of learning, two sisters don't bless the same house. Friends, particularly हमें हिंदू सोसाइटी के हवाले से उनकी दो गॉडेस का जिक्र मिलेगा। लक्ष्मी होने से घर में पैसे की फरावानी होती है और सारस्वती लर्निंग के हवाले से, और इनको दोनों को बहनें कहा गया। वो कहता है कि फिर उस घर पर शायद इन दो गॉडेसेस की ब्लेसिंग नहीं रही, जिस वजह से उसकी शादी कामयाब ना हो सकी और उसके वालिदैन उसके साथ कुछ हार्श थे।
16 इयर्स अगो, यानी उसकी शादी को 16 साल गुजर चुके हैं। Anjali had married Gautam very soon after taking her MA in history from Calcutta University. She had jumped from a third floor balcony, which couldn't after all be altogether uncommon. Perhaps there was no ceremony in his mind's eye. कोई सेरेमनी नहीं है जहाँ से उन्हें आइडिया हो सके कि यहाँ पर Anjali की आखिरी रसूमात अदा की जा रही हैं। भाई, is this Rai Bahadur R C Malik road? वो आदमी जिससे उन्होंने सवाल पूछा था वो गाड़ी की विंडो में से झांकता है और कपल को बड़े ही इंटरेस्ट के साथ देखता है और एक अनविलिंग सी एनर्जी उसके अंदर आती है। वो मिस्टर और मिसेस Mitra को देखने के बाद मुकम्मल उनके ड्राइवर का मुआयना करने के बाद एक जवाब देता है। He pointed to a lane before them, going off to the right, next to a sari shop that was closed. Where Nishant Apartments was? ये एक सवाल था जो उनके जहन में घूम रहा था कि वो निशांत अपार्टमेंट्स कहाँ हैं जहाँ पर Anjali की आखिरी रसूमात अदा की जा रही हैं। वहाँ पर एक बच्चा होता है, वो उससे पूछते हैं और वो बच्चा उनको उस प्लेस की तरफ इशारा करता है जिस साइड से वो आ रहे थे। Mister Mitra looked helpless. Mister Mitra की अब जो सूरत हाल है वो हमें बहुत ही मिजरेबल दिखाई देती है। मिस्टर Mitra अगेन टर्न करते हैं और वो राय बहादुर मलिक रोड की सर्च में लेफ्ट साइड पर मुड़ जाते हैं। Don't you know where they live? Asked Mr. Mitra as Abdul reversed and turned the car around. But I have only been there 3 or 4 times and the last time 2 years ago, she complained. I find these lanes so confusing. Friends, ये वो डायलॉग्स हैं जो मिसेस Mitra बोलती हैं। वो कहती हैं कि मैं 3 या 4 बार आ चुकी हूँ और वो भी कोई 2 साल पहले। ये जो गलियां हैं, बाज़ार हैं, ये बहुत कंफ्यूज कर रहे हैं, यानी वो जो टारगेट प्लेस ढूंढ रहे हैं वो उनको नहीं मिल रही। About 10 or 11 days ago, They noticed a small item in the newspaper and were shocked to recognize who it was. Then Mr. Mitra had called his daughter in Delhi, who remembered Anjali from visits made in childhood. Last week, another insertion had told them that observances will be made in memory of Mrs. Anjali, who passed away on the 23rd of February at 11 a.m. at 49 Nishant Apartments, Rai Bahadur, R.C. Malik Road. All are welcome. Friends, ये वो नोट था जिसको अखबार में पढ़ने के बाद मिस्टर Mitra Anjali की तस्वीर को नहीं पहचान पाते, तो वो अपनी बेटी को कॉल करते हैं और उस से उसके चाइल्डहुड के मुतल्लिक पूछते हैं। चूँकि वो दोनों बचपन की फ्रेंड्स थी तो वो पहचानती है, वो कहती है कि ये तो Anjali है और Anjali की डेथ के बारे में ये उसकी memorial service के बारे में एक इश्तेहार अखबार में पब्लिश किया हुआ था, जिसके साथ उनका घर का एड्रेस भी मेंशन्ड था। They didn't expect it would be a proper Shraddh ceremony. They didn't think people would be fed. So Mrs. Mitra had told the boy at home firmly so as to impress her words upon him, We will be back by one o'clock. Cook the rice and keep the dal and fish ready. Without mentioning it clearly, they decided they must go to the club afterwards to get some cookies for tea and stop at New Market on the way back. So they must leave the place soon after 12. It was already 10 past 11. Friends, इस पैराग्राफ से हमें एक सटायर का एलिमेंट नज़र आता है जिसमें Amit Chaudhry ने लोगों के टाइम पर उनके बिहेवियर पर तंज किया है। वो कहते हैं कि वो घर से जब निकलते हैं तो एक प्लान वो ऑलरेडी कर चुके थे कि हम बस बमुश्किल एक या दो घंटे उनके घर पे स्टे करेंगे और हमारे लिए खाना जो है वो तैयार रखना, क्योंकि वो एक्सपेक्ट ही नहीं कर रहे थे कि इस श्राद्ध सेरेमनी में उनको खाना मिलेगा। यहाँ हमें एक और रस्म का पता चलता है जिसमें वो खाने का जिक्र कर रहे हैं। The first to be fed was usually a crow, for whom a small ball of kneaded atta was kept on the balcony for it to pick up. The crow was supposed to be the sole come back.
यानी ये वो एक उनकी रस्म है जिसमें वो समझते हैं कि पहला खाना लोगों को देने की बजाय एक कौवे को दिया जाएगा। वो कौवा एक नीडेड गूंदा हुआ जो आटा है वो खाएगा कहाँ से? बालकनी से। और वो कौवा नहीं होगा, वो कोई क्रो नहीं होगा, दर हकीकत वो रूह है जो अलहदा हो चुकी है उन लोगों से, यानी उनके ख्याल से वो क्रो मिस Anjali की रूह हो सकती है। सो ये भी एक हमें एब्सर्ड मेक बिलीव है उनका जो इस कहानी में मिलेगा। Here the soul had made its own exit and it was difficult to imagine why it would want to come back to the third floor balcony of Nishant Apartments. यानी यहाँ पर उनके लिए उस रूह का वापस आना एक सवालिया निशान है। वो कहते हैं कि इमेजिन नहीं कर पा रहे कि आखिर वो रूह इस third floor balcony Nishant apartment में वापस क्यों आएगी। इसी दौरान में मिसेस Mitra अपने शौहर के बाजू पर अपनी फिंगर को दबाते हुए इशारा करती हैं और उसको एक आदमी जो कि वॉचमैन था स्टैंडिंग खड़ा है in front of what looked like a bungalow, यानी एक बंगला टाइप घर है, उसके सामने एक वॉचमैन खड़ा है, उसकी तरफ इशारा करते हुए मिस्टर Mitra को कहती हैं कि इससे पूछो। मिस्टर Mitra उसको पूछते हैं Nishant. He barely allowed himself a smile, but there it is, two houses away on the left. ले जी, यहाँ पर वॉचमैन ने उनको एग्जैक्ट एड्रेस जो था निशांत अपार्टमेंट का वो बताया। तो फ्रेंड्स, ये भी एक क्रिटिसिज्म किया गया है कोलकाता की अपर middle class पर कि वो चौकीदार जिसने के लंबी लंबी मूछें रखी हुई हैं वो खड़ा भी नहीं हुआ है अपने स्टूल से, उसके पीछे एक बंगला नज़र आ रहा है जो कि किसी बिजनेसमैन का है शायद। वो बमुश्किल खुद को इजाज़त देता है कि वो छोटी सी स्माइल उनको पास करे और इशारा किया उसने कि दो घर छोड़कर लेफ़्ट साइड पर निशांत अपार्टमेंट है।